खेलते वक्त जैसे ही बादल की गरत सुनाई दे एक रूसरे से दूरी बनाते हुए ऐसे हाथ कान पर रखना है और पेरों को यू मिलाते हुए उकडू पेंट जाना है ताकि तेजवाद से कान बच सके और जमीम पर ऐसे बैठने से बिजली गिरने का घद्रा कम हो सके ए बाओ जी आगवा इह बच्चे हमारी नकल काहें कर रहे हैं इह नकल नहीं है बिजली जब बहुत करीब होती है तो इह उससे बचने का तरीका है अब तुम सर मत खाओ दर्बे के तरह भागो जब भी बादल की गरच सुनाई दे और आसपास कोई मजबूत छत वाली जगह न दिखाई दे तो तुरंत कान पर हाथ रख कर और एडियों को जोड कर बैठ जाएं और ध्यान रखें एडियां जुड़ी हुई हों बिजली का खत्रा उंचे पेड बिजली के खंभों तार और पानी में ज्यादा होता है इसलिए इन सबसे दूर रहें तैयारी में ही समझदारी राख